Hello friends, welcome to my YouTube channel Dynamic HVAC. Friends, ये आप जो फोटो देख रहे हैं ये एक voltas के cassette ac का remote है, ठीक है। और इस बारे में बताऊंगा कि ये जो remote है फुल सेटिंग के बता रहे बारे में बताऊंगा कि ये remote को कैसे ऑपरेट करते हैं, ठीक है, क्या क्या फंक्शंस होते हैं। तो जैसा कि आप देख सकते हैं इसमें ये मोड दे रखा है, auto mode, cool mode, dry mode, heat mode, fan mode. तो ये आपका मोड है और ये आपका टेम्परेचर शो कर रहा है डिग्री सेल्सियस में। ये आपका क्लॉक है, ठीक है, इसमें क्लॉक बता रहा है। ये यहाँ पे आपका फ़ैन की स्पीड बता रहा है, ठीक है, ये फ़ैन की स्पीड ये आप देख सकते हैं। इसको मैंने ऑन किया है तो अभी लाइट जल गया है। ये आपका मोड है, यहाँ पे आप देख सकते हैं अभी कूल मोड में आ गया, ड्राई मोड में आ गया, अभी ये हीट मोड, ड्राई मोड चल रहा है, ठीक है। ये आपका हीट मोड आ गया। ये आपका फ़ैन, केवल इसमें फ़ैन में क्या होगा कि फ़ैन में केवल फ़ैन आपका चलेगा। ऑटो में ये ऑटोमेटिक अपने टेम्परेचर सेट कर दो, ऑटोमेटिक वो फ़ैन, फ़ैन के स्पीड को कंट्रोल कर लेगा वो। और इसका जो मैक्सिमम टेम्परेचर है ये आप तीस सेट कर सकते हैं। ओके, इसमें मैक्सिमम टेम्परेचर तीस से सेट कर सकते हैं। और इसका जो आइडल टेम्परेचर होता है ट्वेंटी फोर होता है, तो इसे ट्वेंटी फोर है। ओके, अब ये आपका देख सकते हैं यहाँ पे मैंने फ़ैन की स्पीड को कंट्रोल कर रखा है, ठीक है। यहाँ से फ़ैन की स्पीड को ज़्यादा कम कर सकते हैं। ये मैंने स्लाइड किया, स्लाइड में आप देख सकते हैं इसमें बहुत सारे फंक्शन अभी दे रखे हैं। ये आपका वर्टिकली दे रखा है, ये आपका हॉरिजॉन्टली स्विंग दे रखा है, ठीक है। जो फ्लैप होता है एयर कंडीशनिंग में उसको चेंज कर सकते हैं। ओके, यहाँ से आप एयर का डायरेक्शन उसमें सेट कर सकते हैं। ये आपका क्लॉक दे रखा है, ये आपका टाइमर ऑन टाइमर, ये ऑफ टाइमर, ये आपका eco mode. Okay, eco mode generally हम स्लीपिंग टाइम में यूज़ करते हैं। ये आपका कुछ पॉइंट दे रखा है, रीसेट का है, क्लॉक का, क्लॉक से सेट कर सकते हैं, चेक पॉइंट का दे रखा है, ठीक है, इससे अलार्म चेक करते हैं चेक से। ओके, ये आपका, ये आपका हो गया आपका डायरेक्शन चेक करने के लिए, ये डायरेक्शन हो गया। Okay, on timer, off timer, eco mode हो गया। इको मोड में बेसिकली आपको बताया अभी कैसे काम करता है। स्लीपिंग टाइम में इसको यूज़ करते हैं। ये अपना टेम्परेचर धीरे धीरे कम कर लेता है, because night time में होता क्या है कि टेम्परेचर कम हो जाता है। ओके, ये आप देख सकते हैं मैंने क्लॉक का सेट कर रखा है। ये आप क्लॉक सेट कर सकते हैं, उस पर कुछ देर दबा के रखेंगे क्लॉक वाले पे तो इससे क्लॉक पे सेट कर सकते हैं, घड़ी है। ओके सो फ्रेंड्स, अब मैं आपको थोड़ा इंटरेस्टिंग चीज़ बताता हूँ, ठीक है। अगर इस remote के सारे सेटिंग को रीसेट करना है तो वो रीसेट करने के लिए एक यहाँ पे एक पॉइंट दे रखा है, ठीक है। यहाँ पे आप जैसे कि मैं टेम्परेचर इसको बढ़ा दिया, ओके, इसका मोड भी चेंज कर देता हूँ। ओके, ये फ़ैन की स्पीड अभी चेंज नहीं हो रहा है, मोड चेंज करना पड़ेगा। अब ये ड्राई मोड पे आ गया। ओके, अब ड्राई मोड पे भी ये फ़ैन की स्पीड बढ़ नहीं है, घट नहीं रही है। हीट मोड पे आप देख सकते हैं, हीट मोड कर दिया हूँ, इसका फ़ैन की स्पीड बढ़ा दिया। अब इसको रीसेट करना है डिस्प्ले को, तो सिंपली रीसेट वाले पे जो होल है उस पर क्लिक कीजिए, आपका रिमोट रीसेट हो जाएगा। ओके, अब ये दूसरा वाला है लॉक का, ठीक है, इसमें लॉक लगा सकते हैं, ठीक है। लॉक ये आपका देख सकते हैं सिग्नल उसमें पॉइंट पॉइंट कर रहा है कि लॉक लग गया। अब इस रिमोट रिमोट में कुछ भी कीजिए कोई भी चेंजिंग नहीं होगा क्योंकि लॉक लग गया है उसमें। ये बेसिकली वहाँ पे यूज होता है जो बच्चे छेड़छाड़ देते हैं रिमोट को, उस टाइम ये लॉक लगा सकते हैं। ओके, फिर हमें इसको हटाने लॉक को, तो फिर दोबारा क्लिक कीजिए। ओके, लॉक हट गया है। ओके, और ये आपका जो तीसरा पॉइंट है बेसिकली ये अलार्म चेक करने के लिए होता है, चेक पॉइंट। ओके, कभी-कभी अलार्म आता है उस समय ये काम करता है, उससे हम अलार्म चेक करते हैं। Okay, so friends I hope अब आपको ये पता चल गया होगा कि ये जो रिमोट है इसकी सारी सेटिंग के बारे में जान गए होंगे, सारे फंक्शंस के बारे में कि सारे फंक्शंस कैसे काम करते हैं। ओके, सो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें। Thank you for watching this video. Thank you.